हेलो फ्रेंड, मैं Brajesh Kumar official YouTube channel G O V T यानी Govt jobs4u में आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में नॉन टीचिंग के एक अच्छी वैकेंसी के बारे में बात करने वाले हैं। यह जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी के लिए हैं और तीन पद हैं जो कंट्रेक्चुअल बेसिस पे आवेदन आमंत्रित हैं। लेकिन लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में senior library information assistant, junior library information assistant, assistant librarian सहित विभिन्न पद हैं। नॉन टीचिंग की वैकेंसी है, अच्छी वैकेंसी है, सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस चैनल के द्वारा वेबसाइट बनाया गया है। वेबसाइट का नाम है जी ओ वी टी यानी G O V T jobs for you dot O R G. इस वेबसाइट पे जाकर आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इस वेबसाइट पे सबसे पहले नोटिफिकेशन अपलोड की जाती है। इसलिए इस वेबसाइट पे ज़रूर विजिट करें और नोटिफिकेशन प्राप्त करें। अब मैं बात करूं यह जो वैकेंसी है, तो मैं ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस में हूं और मैं जो वीडियो बनाता हूं केवल आपके लिए बनाता हूं, तो इसलिए आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि अपडेट और नई वीडियो की जानकारी आपको मिलता रहे। अदरवाइज नहीं भी सब्सक्राइब करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, बट वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें। इसमें जो विभिन्न पद हैं इसमें बात करें तो यहाँ पे देखिए सीरियल नंबर है, यहाँ पे पोजीशन दिया है, यहाँ पे पे लेवल दिया है, यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज है, यहाँ पे कैटेगरी दी गई है। एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर और असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के एक एक पद हैं। Assistant administrative officer finance sorry officer में एक पद है और एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए टोटल दो पद हैं। ये तीनों पद जनरल कैटेगरी में हैं। जूनियर असिस्टेंट के लिए आठ पद पर आवेदन आमंत्रित हैं, जिसमें जनरल में पांच पद हैं। जूनियर असिस्टेंट हिंदी में एक पद है जनरल कैटेगरी में। Finance adviser and chief account officer के लिए एक पद है जनरल कैटेगरी में। अकाउंटेंट ग्रेड फर्स्ट में एक पद है और अकाउंटेंट जूनियर अकाउंटेंट में एक पद के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। अब हम बात करें लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में तो असिस्टेंट Librarian के लिए एक पद है जनरल कैटेगरी में। सीनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट का एक पद है जनरल कैटेगरी में। जूनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट का एक पद है जनरल कैटेगरी में। इसके अलावा junior system engineer grade second में एक पद है और जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट आईटी में दो पद के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। Junior engineer electrical grade second में एक पद है। अभी तक जितने भी पद का नाम लिया हूं, यानी सीरियल नंबर एक से लेकर और फोर्टीन तक, सीरियल नंबर एक से लेकर चौदह तक जो पद हैं सभी पद सरकारी नौकरी के लिए हैं। अब मैं जो पद बता रहा हूं, यह जो पद है कंट्रेक्चुअल बेसिस पे आवेदन आमंत्रित हैं, जिसमें मैनेजर के लिए एक पद है, हिंदी ऑफिसर ऑफिशियल लैंग्वेज में एक पद है और जूनियर प्रोग्रामर का एक पद है। यह जो तीन पद हैं, तीनों पद कंट्रेक्चुअल बेसिस पे हैं और ऊपर की जो वैकेंसी है वो सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित है।
ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना अभी शुरू नहीं हुआ है। कल 15 मार्च है, कल 15 मार्च को 3 बजे के बाद ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना शुरू होगा और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की अंतिम तिथि 12 अप्रैल 2024 है। इससे पहले आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर लेना है। एप्लीकेशन शुल्क की बात करें तो कोई ज़्यादा एप्लीकेशन शुल्क नहीं है। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी में पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन शुल्क है। एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और फीमेल कैंडिडेट के लिए कोई भी एप्लीकेशन शुल्क नहीं लग रहा है। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो क्वालिफिकेशन थोड़ा सा हैवी है, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर डिग्री यानी पीजी डिग्री होनी चाहिए यानी सब्जेक्ट में, या डिप्लोमा मैनेजमेंट साइंस में है, स्पेशलाइजेशन कंप्यूटर से रिलेटेड, या डिग्री है मैनेजमेंट में, एमबीए है तो आप अप्लाई करेंगे। इसके अलावा आठ साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का experience. In post after post graduate के बाद आठ साल का एक्सपीरियंस होनी चाहिए, वो भी एडमिनिस्ट्रेटिव। तो इस तरह से एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। अदर डिटेल जानकारी भी है। और असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए जो है क्वालिफिकेशन में एज लिमिट की बात करें तो ऊपर वाला जो पद है इस पद के लिए एज लिमिट पैंतालीस साल है और असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर के लिए एज लिमिट है चालीस साल। मास्टर डिग्री किसी भी सब्जेक्ट में होना चाहिए और स्पेशली सॉरी कंप्यूटर साइंस में है, यानी कंप्यूटर साइंस में है तो आप एलिजिबल हैं। आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा है, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या सेंट्रल ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होना चाहिए। स्कूल लेवल का एक्सपीरियंस कार्य नहीं कर पाएगा। असिस्टेंट सॉरी एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट के लिए क्वालिफिकेशन में डिग्री मांगा हुआ है और साथ में नॉलेज ऑफ कंप्यूटर ऑपरेशंस हैं और सात साल का एक्सपीरियंस है एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल का। यदि आपके पास है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा टाइपिंग स्पीड भी है पैंतीस वर्ड पर मिनट हैं और सभी पद में टाइपिंग स्पीड मांगा हुआ है। जूनियर असिस्टेंट के लिए जो है क्वालिफिकेशन सॉरी हाँ जूनियर असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल, क्वालिफिकेशन में डिग्री क्वालिफिकेशन है, साथ में नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशंस है यानी ऑपरेशंस हैं और आफ्टर ग्रेजुएट के बाद चार साल का एक्सपीरियंस पब्लिक सेक्टर में यानी ऑर्गेनाइजेशन या गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन या सेंट्रल या ऑटोनोमस बॉडी में होना चाहिए। स्पीड टाइपिंग है पैंतीस वर्ड पर मिनट और एक्सीलेंट रिटन कम्युनिकेशन इंग्लिश होना चाहिए। सीनियर असिस्टेंट हिंदी के लिए बैचलर डिग्री मांगा हुआ है संबंधित फील्ड में और जो हिंदी का है तो इसके लिए आपको पता है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों का जानकारी होना कंपलसरी रहता है। एक्सपीरियंस में चार साल का एक्सपीरियंस है बट कंप्यूटर का जानकारी होना चाहिए। और फाइनेंस एंड अकाउंट के लिए ग्रेजुएशन कॉमर्स में ग्रेजुएशन होनी चाहिए यानी सी ए या आई सी डब्ल्यू ए क्वालिफिकेशन के साथ में बारह साल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई करेंगे। और कम से कम पे लेवल इलेवन का अनुसार तीन साल का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है और पे लेवल टेन के अनुसार छः साल का एक्सपीरियंस। अदर रिक्वायरमेंट टाइपिंग है और अदर डिटेल जानकारी है जो फाइनेंशियल से रिलेटेड दी गई है।
अकाउंटेंट ग्रेड फर्स्ट के लिए क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट कॉमर्स में कंप्यूटर का ज्ञान है या सी ए या आई सी डब्ल्यू ए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन छः साल का एक्सपीरियंस संबंधित फील्ड में है। इसके अलावा अदर डिटेल जानकारी भी है। तो जूनियर असिस्टेंट के लिए क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट कॉमर्स में या एम बी ए या सी ए यानी सी ए या आई सी डब्ल्यू ए क्वालिफिकेशन है। एज लिमिट की हम बात करें तो एज लिमिट कितना है, चालीस साल है। और जूनियर असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल। इसके अलावा लाइब्रेरी साइंस के फील्ड में जो है एज लिमिट है असिस्टेंट लाइब्रेरी का पैंतालीस साल। क्वालिफिकेशन में master degree library information science होना चाहिए 55 परसेंट अंक के साथ में फॉलोइंग ग्रेडिंग सिस्टम है, जिसमें PhD degree library information science या सेट या नेट होना जरूरी है। इसके अलावा आईसीटी का लाइब्रेरी में उपयोग होना जरूरी है, इसकी जानकारी और पाँच साल का एक्सपीरियंस सुपरवाइजरी या इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी या कॉलेज से रिलेटेड होना चाहिए। इंग्लिश और हिंदी लिखने का ज्ञान होनी चाहिए, उन्हें कम्युनिकेशन, इंग्लिश कम्युनिकेशन और लिखने का ज्ञान, कंप्यूटर का ज्ञान है। इसके अलावा प्रेफरेंस दिया है यानी डिजायबल क्वालिफिकेशन भी दिया है, तो यह तो डिटेल जानकारी आप देख सकते हैं। सीनियर लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है चालीस साल। क्वालिफिकेशन में master degree library information science, three year का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस लाइब्रेरी साइंस की फील्ड में, और अदर जो रिक्वायर हैं good excellent English communication. Junior library information assistant के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल। क्वालिफिकेशन में graduate degree in library information science यानी bachelor of library information science है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन चार साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस क्यों जरूरी है? क्योंकि यह जो वैकेंसी है सरकारी नौकरी है और IIM जैसे संस्था में नौकरी, सरकारी नौकरी करने के लिए एक्सपीरियंस का रिक्वायर तो रहता ही है, इसलिए। और इंग्लिश ओरल कम्युनिकेशन का अच्छा, इंग्लिश कम्युनिकेशन का अच्छा ज्ञान होनी चाहिए। जूनियर सिस्टम इंजीनियर के लिए एज लिमिट है चालीस साल और बीएससी सीएस या IT या बीसीए आपके पास है तो अप्लाई कर सकते हैं, या आपके पास B BTech computer science and EC या आईटी फील्ड में है तो अप्लाई करेंगे, लेकिन सभी क्वालिफिकेशन के साथ में चार साल सॉरी छः साल का एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है और इंग्लिश कम्युनिकेशन का ज्ञान होना भी जरूरी है। इस तरह से और भी क्वालिफिकेशन है। जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट के लिए एज लिमिट है बत्तीस साल और क्वालिफिकेशन सेम है जो अभी मैं बताया हूँ, एक्सपीरियंस चार साल का एक्सपीरियंस संबंधित फील्ड में है। इसके अलावा अदर कम्युनिकेशन, इंग्लिश कम्युनिकेशन सब में मांगा हुआ है, रिटन और ओरल दोनों कम्युनिकेशन। इसके अलावा junior engineer electrical grade second में जो है इसमें भी क्वालिफिकेशन सेम है, इंजीनियरिंग फील्ड में इलेक्ट्रिकल के फील्ड में सेम क्वालिफिकेशन और छः साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए। अदर डिटेल जानकारी सेम है जो ऊपर मैं बताया हूँ। और मैनेजर के लिए जो है सैलरी है अस्सी हज़ार रुपये पर मंथ और टेनर बेसिस पे दो साल के लिए आवेदन आमंत्रित हैं। एज लिमिट है बत्तीस साल सॉरी बासठ साल और क्वालिफिकेशन है मास्टर डिग्री यानी C A I C W A और दस साल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई करेंगे। एक्सपीरियंस स्कूल लेवल का है तो भी चल जाएगा। हिंदी ऑफिसर के लिए आपको पता है कि इसमें हिंदी और इंग्लिश का दोनों ज्ञान होना कंपलसरी रहता है और सैलरी है पचपन हज़ार रुपये, एज लिमिट है बासठ साल और अदर जो डिटेल जानकारी है और जो मैं आपको पहले ही बता दिया हूँ हिंदी और इंग्लिश मास्टर डिग्री में।
इस तरह से एसेंशियल डिटेल जानकारी है। जूनियर प्रोग्रामर के लिए जो कंट्रेक्चुअल बेसिस पे है, इसमें भी एज लिमिट है पैंतालीस साल, पैंसठ हज़ार रुपये, पचास से पैंसठ हज़ार रुपये कंसोलिडेट सैलरी है। और क्वालिफिकेशन में इंजीनियरिंग फील्ड में भी बीटेक या आईटी या सीएस या ईसी जो भी आपके पास है, एमसीए बीसीए है और पाँच साल का एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर सकते हैं। यह रही पदों से रिलेटेड जानकारी। और जो इंजीनियरिंग फील्ड में पद हैं उसमें जो है विभिन्न सॉफ्टवेयर का जानकारी इसमें मांगा हुआ है, जैसे पाइथन लैंग्वेज, अदर डिटेल जानकारी है। तो इस चैनल के द्वारा जो वेबसाइट बनाया गया है ना, उस वेबसाइट पर आप जाएंगे तो नीचे एडवर्टाइजमेंट अपलोड रहता है, इजीली तरीके से क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसलिए वेबसाइट बनाया गया है कि आपको इधर उधर भटकना ना पड़े। तो इस तरह से यह आवेदन आमंत्रित है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना अभी शुरू नहीं हुआ है, जल्द ही शुरू हो जाएगा, यानी कल तीन बजे के बाद शुरू होगा। यह जो वैकेंसी है भारतीय प्रबंध संस्थान तिरुचिल्ला तिरुचिरापल्ली में आवेदन आमंत्रित हैं, यानी Indian Institute of Management Tiruchirapalli में आवेदन आमंत्रित हैं। देखिए संस्था कहीं भी हो, यदि सरकारी नौकरी मिलता है तो आपको लेना चाहिए। इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ, आपके पास तक पहुँचा रहा हूँ कि संस्था कहीं भी है, सरकारी नौकरी मिले तो लेना चाहिए। इस।